जेल का ताला तूटेगा? देते हैं ना? तो जो ताले की जो चावी है, वो चावी है आप लोग. आपका एक-एक वोट चावी है क्योंकि अगर इंडिया अग्डवंधन की सरकार दिल्ली में चार जून के बाद आ रही है, तो आपके हेमन सोरेन भी बाहर आ रहे हैं और ये निश्यत हो चुका है अगर आपको अपने दाधा से, अपने हेमन बाबु से, अपने प्रियमुख्य मंत्री हेमन सोरेन जी से अगर प्यार है मौपत है तो आप अपने हमारे इंडिया गडबंदन के प्रत्याशी को वोट कर करेंगा चाहें धूप कितनी कड़ी की नहीं हो'll आपको प्रचंड मात्रा में बोट कर रहा है करिएंगा कि नहीं करिए एंग तो मैं आप से कुछ सवाल पूछुँंगी आप उशे जवाब दीजेगा मत्तान की तारीक कौन सी कौन सी तारीक कौनसी तारीक कौन और आपका छाफ क्या है दिखाईये कौन सा शाफ कौन सा शाफ कौन सा शाफ क्रम संख्या और यह जीत सुनिश्चित करनी है आपको और इस जीस्त को सुनिश्चित करने के लिए आपने आज जिस जोशीले अंदाज में यहां दिया है उसी तरीके से एवियम मशीन का भी बटन दबाईएगा और हमारे इंडिया गटबंदन के प्रत्याश्वी को गोट करके इंडिया गटबंदन दिल्ली आ रही है हम दिल्ली हिंदुस्तान है हर उस मजबूर और मश्बूर व्यक्तियों का जिसका रखवाल आगर किसी को होना चाहिए तो वह केंदर सरकार को होना चाहिए था लेकिन आज की यह जो परिस्तिति आपके सामने उत्पन हो रही है वह परिस्तिति का अगर आपको लेखा जो खा मिले तो आप लोगों को प्रेश्ट बीजेपी वालों से पूछना चाहिए था ये बीजेपी वाले लोग 2014 में जमिन को जनादेश मिला इतने बड़े बड़े वादे करके आए कि किसानों की आई दुगनी करेंगे 15 लाख खाते पे आएंगे काला धन बाहर साएगा आपके खातों में 15 लाख आएंगे मुझे को लगता है कि बहुत लोग के अकाउंट में पैसे आप ही गए होंगे आए आपके अकाउंट में पैसे अरे देख लीजे आ गए होंगे दस साल पुरानी बात है कुछ तो आया होगा आया है आप लोग हाँ बोल रहें कि ना बोल रहें नहीं आया है ये वही लोग है जो रोजगार की बात करते थे 2014 में अगर सबसे जादा वोट मिला है तो हमारे युवा वर्क ने वोट किया है और इसलिए किया था कि उनको लगा था कि हमारा भविष्य थोड़ा उजवल होगा प्रकाशिक होगा लेकिन आज आप देख सकते हैं 10 साल हो गए कहां गए वो बाते कहां गए वो वादे जिनके जिनका भरोसा जीत करके हमारी जनता का भरोसा जीत करके इन्हों ने कहा था कि हम भारत को सुद्रिद करेंगे, आगे बढ़ाएंगे मुझे लगता है ब्रश्चा 4 की बात ये लोग करते हैं जितने बड़े-बड़े ये लोग हम लोग के उपर में उठाते हैं जितने दागीदार नेता है सब आज BJP में जाके बैठे हुए है मैम ने जैसे कहा प्रियंका मैम ने जैसे कहा कि जहां पे ED वाले वही जाते हैं, चंदा दे दो, सब के इस ख़दम हो जाएगा हाँ, आपने सही कहा, वही, ऐसा मशीन है, जिसमें से आप पार हो जाएं सारे आपके साफ सफाई, सब हो जाएंगे, एक भी दाग आपको नजर नहीं आएगा और आप लोगों ने तो सुनाई होगा, जितना जागा, बड़ा ब्रश्चाचारी इनकी पार्टी में जाके बन जाते हैं, उत्रे बड़े बदाधिकारी लेकिन ये लोग अपनी बाते, अपने उंगली हमारे उपर इंडिया गडबंदन की उपर उठाते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि बाकी की उंगलियां आपके उपर ही जा रही होती है और मैं ये कहना चाहती हूँ, हमारे यहां गोड़ा के लोगों को, कि आप लोगों ने अभी वर्तमान में जो बीजेपी के उलिदवार हैं, उनका व्यक्तित्व तो देखी लिया होगा, उनके इतने बड़ बोलेपन हैं, कि हमारे कॉंग्रेस की चाहे महिला विधायक हो, पांडे जी हो, बादल पत्र लेक जी हो, इनके उपर में भी कैसे अपशब्द बादे करते हैं, और ये एक सब्धे समाज में, एक सब्धे समाज में ऐसे व्यक्ति को कभी भी इतने बड़े जगा में होना नहीं चाहिए, और इस बार ये चुनावा आप लोगों को करना है जो व्यक्ति एक महिला का इसत नहीं कर सकता, जो व्यक्ति एक जन्प्रतिनिदी का इसत नहीं कर सकता, तो आप बताइए कि एक आम जंता को वो किस नजर से देखेगा ये आज आपको निर्दारित करना है कि इस बार का ये जो चुनाव होना है हमारे इंडिया गडबंधन के प्रत्याशी बड़े भाई हैं प्रदीब भाईया जी को आपको जिताना है यहाँ एक तारिक एक जून को मद्दान होगा क्रम संख्या दो आपको भारी मतों में बारी मतों में इनको विज्वाई बनाना है क्योंकि मैं आपको कह देना चाहती हूँ अगर आप इनको प्रदीब यादक जी को बड़े भाईया को अगर आप जिताइएगा तो आप जार्खंड के मुद्दों को जिताइएगा ये वही विधायक है जो विधान सभा में जिनकी आवाज जंतार तरीके से गूँचती है अपने जार्खंडियों की आवाज जंतार तरीके से गूँचती है तो मुझे लगता है कि अब संसत की भी बारी आ गई है और हमारे जब ये संसत बन करके जाएंगे तो जार्खंड कि जो अपने मुद्दे होंगे, उनको प्रकर्ता के साथ आगे बढ़ाएंगे और इसका आशिर्वाद आप लोगों को देना है आप वही से बैठ करके, अपने दोनों हाथों को खड़ा करके आप आशिर्वाद दीजिए अपने बेटे को अपने भाई को अपने दादा को कि आपको पूरा आशिर्वाद देना है आप लोग सब लोग दो आप लोग भाई से आशिर्वाद दीजिए विजाई भाव का आशिर्वाद दीजिए ये विजाई भाव आप प्रदीप जी को करिएगा ये विजाई भाव आप हेमन जी को करिएगा ये विजाई भाव आप दिशम गुरु शीवू सोरें जी को करिएगा ये विजाई भाव आप इंडिया गडबंदन को करिएगा इंडिया गडबंदन की अगर सरकार बनती है दिल्ली में आपके आशिरवात से तो सरकार का मतलब होता है कि हमारे जितने भी युवा हैं, खाली पड़े हैं उनको भरने का काम करेगी इंडिया गडबनन का मतलब होता है हमारा ये सुन्दर हिंदुस्तान आगे बढ़ेगा अपने सब बच्चों के आगे बढ़ा करके उनकी सिक्षा में आगे बढ़ा करके महिलाओं को अपनी भागीदारी दे करके अपने भाईयों सब्सक्राइब देते हैं आप लोग हमेशा अपने हेमन सोरें दादा के लिए एक नारा देते हैं जेल का ताला तूटेगा देते हैं न तो जो ताले की जो चाबी है वो चाबी है आप लोग आपका एक एक वोट चाबी है क्योंकि हिंद अगर इंडिया वर्टमंदन की सरकार दिल्ली में चार जून के बाद आ रही है तो आपके हेमन सोरेन भी बाहर आ रहे हैं और ये निश्चित हो चुका है अगर आपको अपने दादा से अपने हेमन बाबू से अपने प्रियमुख्य मंत्री पूर्व प्रियमुख्य मंत्री हेमन सोरेन जी से अगर प्यार है मोहबत है तो आप अपने हमारे इंडिया गडबंदन के प्रत्याशी को वोट करिएगा और प्रचंड मात्रा में वोट करिए तो मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगी आप मुझे जवाब दीजेगा मतान की तारी पॉझकивать कौन सी तारीक कौन सी तारीक कौन सी तारीक और आपका छाप क्या है दिखाईए कौन सा छाप कौन सा छाप क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या आपको और इस जीज़ को सुनिश्चित करने के लिए आपने आज जिस जोशीले अंदाज में यहां दिया है उसी तरीके से एविए मशीन का भी बटन दबाईएगा और हमारे इंडिया गटबंदन के प्रत्याश्वी को गोट करके इंडिया गटबंदन दिल्ली आ रही है हम आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद है अभार है इतनी गर्मी में भी आए ये टेंट भी छोटा पड़ गया है बहुत लोग बाहर भी खड़े है वहाँ गाड़ी के उपर में भी खड़े है और अगर आप थोड़ा सा देख पाएंगे तो हिंदुस्तान का जंडा भी आपको नजर आएगा पीछे मुड़ के देख लीजिए और सलाम करिए इस हिंदुस्तान के जंडे को क्योंकि ये हिंदुस्तान हमारा है ये हिंदुस्तान के करीब गुर्मा मजदूर किसान पिछणा आदिवासी दलित अल्प संक्याद जरूरत मंद का हिंदु इस हिंदुस्तानी हम लोग है और मुझे लगता है आप लोगों का आशिरवाद इंडिया गडबंदन को जरूर मिलेगा मेरी तरफ से बहुत-बहुत जोहार है प्रणाम है और सलाम है